भाई आपने इंडियन नेवी coast guard का चाहे कोई भी फॉर्म फिल किया हो, चाहे वो नाविक डीबी वाला फॉर्म फिल किया हो, चाहे नाविक जीडी वाला फॉर्म फिल किया हो, या फिर यांत्रिक वाला, या फिर कोई भी अदर फॉर्म फिल किया हो इंडियन coast guard का, तो आप उस फॉर्म में करेक्शन नहीं कर सकते हैं। मैं शुरुआत में ही आपको बता रहा हूँ, उस फॉर्म में आप करेक्शन बिल्कुल नहीं कर पाएंगे अगर आपसे कोई मिस्टेक हो गई हो। तो फिर आप इस वीडियो क्यों देख रहे हैं और मैं इस वीडियो क्यों बना रहा हूँ? तो आपकी सिर्फ इतनी डाउट थी कि मेरे फॉर्म में मिस्टेक हो गई है, क्या मैं इस फॉर्म को करेक्शन कर सकता हूँ? तो मैंने आपको जवाब शुरुआत में ही दे दिया है, आप इस वीडियो को छोड़ सकते हैं यहाँ पर। लेकिन अगर आप ये जानना चाहते हैं मेरे से ये मिस्टेक हुई है और उसका करेक्शन तो नहीं हो सकता, क्या आगे चल के उस चीज़ में मुझे प्रॉब्लम आ सकती है, तो आपको इसकी जानकारी आगे वीडियो में मिल जाएगी। लेकिन अगर आप इस फॉर्म को भर रहे थे और आपने सिर्फ इसका रजिस्ट्रेशन किया है, फॉर्म को अभी सबमिट नहीं किया है, बची हुई सभी डिटेल्स भले ही फिल कर ली हो और फॉर्म को सबमिट नहीं किया है, पेमेंट कटवाई हो चाहे ना कटवाई हो, लास्ट में पेमेंट कटवाने के बाद सबमिट करने का ऑप्शन आता है। जब आपने फॉर्म को चेक किया तो आपको समझ में आ गया मेरे से ये मिस्टेक हुई है और आपको उसको करेक्शन करने का ऑप्शन नहीं दिख रहा है, तो आप सिंपली एक नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, नए मोबाइल नंबर से, नई ईमेल आईडी से। ओटीपी आ जाएगी, दूसरे नंबर पे आ जाएगी, दूसरी ईमेल आईडी पे आ जाएगी। सिंपली उसे ओटीपी को डाल दें और नया रजिस्ट्रेशन कर दें, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आई है अगर आपने फॉर्म को सबमिट नहीं किया है। आप क्योंकि इस फॉर्म की मल्टीपल एप्लीकेशन भी सबमिट नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको स्क्रीन पर ले चलता हूं और आपको एक नोटिफिकेशन में प्रूफ दिखा देता हूं। यहाँ पर मैंने ज्वाइन इंडियन coast guard की नोटिफिकेशन वाली पीडीएफ को ओपन कर लिया है, जिसमें मैं पेज नंबर पांच पे आ गया हूँ। अब यहाँ पर मेरे सामने बी वाला पॉइंट जो दिख रहा है, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है, अगर कोई कैंडिडेट मल्टीपल एप्लीकेशन फिल्ड कर देता है तो उसकी सभी एप्लीकेशंस को कैंसिल कर दिया जाएगा, भले ही वो आपने सिंगल पोस्ट के लिए किए हो या फिर अलग अलग पोस्ट के लिए किए हों। क्योंकि जब आप इस फॉर्म को फिल करते हैं तो यहाँ पर तीन पोस्ट चुनने का ऑप्शन आता है। तो आप अगर ये सोच रहे हो कि भैया मैंने पहली एप्लीकेशन दूसरी पोस्ट के लिए फिल कर दी है, दूसरी नया रजिस्ट्रेशन कर देता हूँ नई ईमेल आईडी और नए मोबाइल नंबर से, और दूसरी पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फिल कर देता हूँ, तो आपकी दोनों एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी जाएंगी। साफ साफ यहाँ पर ऐसा दे रखा है। ये बात तो हो गई मल्टीपल एप्लीकेशन की। अब आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं, कई लोगों के कमेंट मेरे पास आते हैं बाद में कि भैया मैंने जो डॉक्यूमेंट अपलोड करे हैं उस डॉक्यूमेंट में मेरे से ये मिस्टेक हो गई है। तो डॉक्यूमेंट की मिस्टेक इतनी ज़्यादा नहीं देखी जाएगी। आपने भले ही टेंथ की मार्कशीट लगाई है, ट्वेल्थ की मार्कशीट लगाई है, जाति प्रमाण पत्र लगाया है, अपलोड जो किया है, तो जाति प्रमाण पत्र में भले ही थोड़ा बहुत मिस्टेक हो गया हो, हिंदी इंग्लिश के डॉक्यूमेंट अपलोड करने थे, आपको दूसरी अलग भाषा का डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना था। जैसे कि मैंने आपको जब फॉर्म फिल करने वाली वीडियो बनाई थी उसमें मैंने बता दिया था आपको। तो आपके पास कोई डॉक्यूमेंट ऐसा है जो कि दूसरी भाषा में है तो उसको आपको कन्वर्ट करवा के अपलोड करना है। अब आपने डॉक्यूमेंट तो अपलोड कर दिए, अब आप ये सोच रहे हो कि गलती से मैंने टेंथ की जगह ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड कर दी है और ट्वेल्थ की जगह टेंथ की मार्कशीट अपलोड कर दी है, तो भैया इस चीज़ में प्रॉब्लम आने वाली है। आपका अगर नाम में मिस्टेक हुई हो, फॉर्म आपका सबमिट हो गया हो, तो उस चीज़ में भी आपको दिक्कत आएगी। इस नोटिफिकेशन में साफ साफ ऐसा भी दे रखा है कि जब आपका वेरिफिकेशन होगा उस टाइम कोई मिस्टेक पाई जाती है आपके डॉक्यूमेंट वगैरह में, तो उस टाइम एनओसी भी आपकी काम नहीं आएगी। तो बाई चांस आपसे मिस्टेक हो जाए तो आप एग्जाम तो देकर देख ही देखते हैं एक बार, जब आपकी फीस कटी है तो एग्जाम देकर देख लें, कोई बुराई नहीं है। लेकिन आपका जो संशोधन है, चाहे आप मल्टीपल फॉर्म फिल कर लें तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट होना है।
आपका संशोधन भी नहीं होगा। वेरिफिकेशन हो सकता है आपको निकाल दिया जाए जब आपकी ज़्यादा कुछ गलती पकड़ में आए, लेकिन अगर आपने जो फोटो अपलोड की है उसमें कुछ मिस्टेक हो गई हो तो उसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। सिग्नेचर वगैरह में भी प्रॉब्लम नहीं आती है, थंब इंप्रेशन में भी ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं आती है, तो इस चीज़ में चल जाता है। लेकिन अगर आपने जो डिटेल फिल करी है उस चीज़ में नहीं चलता है, तो डिटेल सोच समझ के फिल करें। छोटी मोटी कोई चीज़ हो तो, तो चल जाएगी, लेकिन कुछ ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो गई हो तो वो नहीं चलेगी। आप मुझसे कमेंट करके जरूर पूछें कि आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे से ये मिस्टेक हो गई है, क्या मुझे ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत है, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। आगे जो एक मिस्टेक होती है जब आप डिक्लेरेशन अपलोड करते हैं उसमें उसमें साफ साफ ऐसा लिखा है कि आपको फोटो पे सेल्फ अटेस्टेड करना है फोटो को। तो इस चीज़ में अगर कोई मिस्टेक हो जाती है, जब मैंने पिछली साल भी इसका फॉर्म फिल किया था, जो रैली वाले फॉर्म आए थे शायद जीडी के, तो उसमें भी ऐसी फोटो मांगी जा रही थी सेम टू सेम, और इसी पोर्टल से फॉर्म निकले थे। तो उसमें भी मैंने जो पीडीएफ अपलोड की थी डिक्लेरेशन वाली, उसमें मैंने साइन नहीं करवाए थे कैंडिडेट से, तो उसके आगे चल के ज्वाइनिंग भी आई तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई उस चीज़ में। तो उस चीज़ में आप टेंशन ना लें, अगर डिक्लेरेशन में आपको से थोड़ी बहुत मिस्टेक हो भी जाती है तो मान कर ली जाती है, तो आपको उस चीज़ में घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरी कोशिश यही थी इस वीडियो को बनाने की कि आपको उस चीज़ का जवाब मिल जाए कि आपसे कोई अगर मिस्टेक हो जाती है तो उसमें करेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता है। अगर आपसे कुछ मिस्टेक हो भी गई है तो उस चीज़ में आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है या नहीं है। तो कमेंट जरूर करना। अगर आपको फॉर्म भरने की प्रोसेस देखनी है स्टेप बाय स्टेप तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं।